वेब सीरीज पंचायत का तीसरा सीजन रिलीज हो गया है। बड़े इंतजार के बाद फुलेरा लौट पाए हैं सचिव जी। लोकसभा चुनाव में मतदान के आखिरी चरण से ठीक पहले आई ये कहानी ओटीटी में सीजन दर सीजन बनने वाली कहानियों का नया सबक है। एक मजबूत आधार पर खड़ी हुई पंचायत की इमारत पहले दो सीजन में ही जो भी मजबूती पानी थी पा चुकी है। अब बस इसके रचयिताओं को इसका रंग रोगन ही आगे दुरुस्त करते जाना है। लेकिन सीरीज का तीसरा सीजन ओवनल वेदर प्रूफ पेंट की बजाय डिस्टेम्पर जैसा हो गया है। कहीं कहीं तो इसका रंग चूने जैसा भी हो लेता है। कहानी की रफ्तार इसके एक किरदार सितारा सिंह जैसी ही है। कहानी का क्लाइमेक्स ये है कि जिस सितारा सिंह को लेकर यहाँ महासंग्राम होना है, उसकी सवारी आखिरकार कौन करेगा, या वह खुद ही पालकी में होकर सवार चली रे जैसा कोई गाना मन ही मन गाकर दर्शकों को ये कहने पर मजबूर कर देगा। The viral fever company यानी TVF आईआईटी से निकले उन क्रियाशील कर्म योद्धाओं का जमघट सा है जो इंजीनियरिंग छोड़ दूसरों का मनोरंजन करने निकले हैं। दशक से ज्यादा हो गया है इन्हें ये करतब दिखाते दिखाते। जमूरा भी क्या क्या करे, सारे स्वांग तो उसने धर लिए। बड़े मदारी सब TVF छोड़ अपनी अलग कंपनी खोल बैठे हैं और जनता को बता रहे हैं कि मामला लीगल है। आईआईटी खड़गपुर से निकले सीरीज के हीरो जितेंद्र कुमार और आईआईटी मुंबई के छात्र रहे सीरीज के निर्देशक दीपक कुमार मिश्रा का इंडिया को भारत दिखाने का ये तीसरा प्रयास है। इस कहानी का पहले सीजन में टेक ऑन ऑफ शानदार रहा, दूसरे सीजन में ये उड़ान खराब मौसम में उलझी और तीसरे सीजन में ही इसे वापस अपने प्रस्थान बिंदु तक लौटना पड़ रहा है। एक ग्राम पंचायत को चलाने में क्या-क्या होता है उसे दिखाने की बजाय सीरीज के लेखक इस बार प्रधानमंत्री आवास योजना में लाभार्थियों के चयन की कहानी में उलझ कर रह गए हैं। मामला बहुत फिल्मी है और कहानी बहुत कमजोर। ओटीटी की चंद बहुचर्चित सीरीज में शुमार रहा है अमेजन प्राइम वीडियो का शो पंचायत। हर बार इसका खूब इंतजार होता है। इस बार भी इसके आते ही पूरा सीजन एक बार में बैठकर देखे बिना मन नहीं माना। लेकिन पूरी रात काली करने के बाद सुबह विचार ये करना पड़ा कि आखिर इस कहानी का सबब क्या है। ठीक है कि सचिव जी का ट्रांसफर रुकवाने के लिए प्रहलाद को मैदान में उतरना ही पड़ा। उनके शहीद बेटे के नाम पर खुले पुस्तकालय का पूरे सीजन में शटर ही नहीं उठा। पंचायत का तीसरा सीजन अपने आप में गुत्थम गुत्था होने की कहानी बनकर रह गया है। इसकी किसी भी क्षेपक कथा से दर्शक का दिल सीधे नहीं जुड़ता। प्रधान जी को बस एक बार डीएम से डांट पड़ती है कि जब प्रधान उनकी पत्नी है तो नंबर उनका क्यों है। देश भर में महिलाओं के लिए आरक्षित ग्राम पंचायतों की प्रधानों की नाक के नीचे पंचायत के दैनिक कार्यों में उनसे ज्यादा उनके पतियों का हस्तक्षेप होने की कहानी अब गांव-गांव की है। सचिव जी अपना इस्तीफा hindi में लिखने के लिए जिस तरह से गूगल सर्च करते दिखते हैं, उससे लगता ही नहीं कि वो इस बार भी कैट निकाल पाए होंगे। फैसल मलिक ने बेटे के गम में डूबे पिता प्रहलाद का किरदार शानदार तरीके से निभाया है। इस बार बस यही एक किरदार है जिस पर दर्शकों की उम्मीदें टिकी रहती हैं। उनके दुख में दर्शक खुद को शरीक पाते हैं। फैसल मलिक की ये अदाकारी लंबे समय तक याद की जाएगी। इसके ठीक विपरीत सीरीज के सीनियर कलाकारों Raghubir Yadav और नीना गुप्ता के किरदारों में इस बार ऐसा कुछ नहीं है जिससे इस सीजन को देखने वाले दर्शकों को संतुष्टि मिले। उनकी बिटिया बनी सानविका का किरदार भी कमजोर है। भूषण के किरदार में दुर्गेश कुमार पिछली बार की तरह इस बार भी पंचायत में बवाल काटे हुए हैं। अपना हद से ज्यादा मशहूर हुआ संवाद देख रहा है विनोद। एक दो बार वह और बोलते तो अच्छा होता। विधायक बने पंकज झा का किरदार भी बहुत फिल्मी हो गया है। पंचायत के सचिव जी बने अभिनेता जितेंद्र कुमार यहां बतौर कलाकार एक उत्कर्ष पर आकर ठहर गए हैं। या तो उन्हें अपने किरदार का ग्राफ बढ़ाना होगा या अपनी अदाकारी का, नहीं तो उनके लिए मामला आगे मुश्किल हो सकता है। चंदन रॉय आशु कलाकार हैं, वह अपने मन से अभिनय में जो कुछ जोड़ते रहते हैं वही उनके किरदार की यूएसपी है। बीते हफ्ते ही बड़े पर्दे पर रिलीज हुई फिल्म भैयाजी की तरह ही भोजपुरी अभिनेता व गायक मनोज तिवारी का एक गाना panchayat season 3 में भी है। अनुराग सैकिया ने इस सीरीज के पहले सीजन में अच्छा संगीत दिया था, लेकिन धीरे धीरे उनके सुर भी अपनी पकड़ खोते दिख रहे हैं। बड़ी चुनौती इस सीरीज को बनाने वाली कंपनी TVF के सामने है कि क्या समीर सक्सेना के न होने के बावजूद वे इस सीरीज को बचा पाएंगे या कि अगले सीजन तक आते आते इसका आयोडीन पूरी तरह उड़ जाएगा।